हाय फ्रेंड्स, नमस्कार किसान भाइयों, मैं हूं Abhishek singh. फाइनली जो है वो बहुत लेट से ही सही, लेकिन हम लोग पोल्ट्री फार्मर के फेवर में एक काफी ज्यादा अच्छा फैसला आ गया है F S S A I के तरफ से। सबसे पहले F S S A I क्या है वो हम लोग जान लेते हैं। ये वही गवर्नमेंट की एजेंसी है, इसका फुल फॉर्म होता है food safety and standard authority of India, जिनका जो चीफ है जी एस जी आई नगर, उन्होंने साफ तौर पे कह दिया है कि corona virus जो है वो चिकन खाने से नहीं होता है, खाने पीने के किसी भी वस्तु से जब corona virus का कोई भी लेना देना नहीं है। ये साफ तौर पे जो है वो एक आदमी से दूसरे आदमी तक बिल्कुल जो है वो फैल सकता है, लेकिन खाने पीने के वस्तुओं से इसका कोई भी लेना देना नहीं है। और खास तौर पे वैसे खाद्य पदार्थ जिनको कि हम लोग पका के खाते हैं, जिनका कि हाई टेम्परेचर पे हम लोग पका के खाते हैं, तो corona virus का जो virus होता है वो हाई टेम्परेचर जो है वो सरवाइव नहीं कर पाता है। तो साफ तौर पे यहाँ बोला जा सकता है कि corona virus जो है वो चिकन खाने से या फिर खाने के किसी भी वस्तु से नहीं फैलता है, ये एक आदमी से दूसरे आदमी तक फैलने वाला बीमारी है। तो यहां तक बिल्कुल साफ हो जाता है कि जितने भी poultry है वो सब corona virus से सेफ है, poultry खाने वाले corona virus से सेफ है। इस वीडियो को पोल्ट्री फार्मर अगर आप हैं तो ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए, व्हाट्सएप स्टेटस से लेकर के व्हाट्सएप ग्रुप, facebook ग्रुप, जहां भी आपको सोशल मीडिया मिले वहां पे इस वीडियो को जो है वो चिपका देना है। क्योंकि जितने भी पोल्ट्री फार्मर है काफी ज्यादा लॉस में चले गए हैं। अगर कोई जेन्युइन रीजन रहे तो समझ में आता है, वो अफवाह का शिकार हो रहे हैं। तो आप अगर पोल्ट्री फार्मिंग नहीं भी करते हैं फिर भी मेरा अपील रहेगा, मैं एक पोल्ट्री फार्मर हूं, खुद पोल्ट्री फार्मर हूं, बहुत सारे हमारे पोल्ट्री फार्मर भाई जो है वो बहुत ज्यादा लोन लेकर के पोल्ट्री फार्म किए थे, लेकिन वो लोग सिर्फ अफवाह का शिकार होकर के आज कहीं के नहीं रहे हैं। ये बिल्कुल जो है वो एक मानवता के हिसाब से भी इस वीडियो को शेयर कीजिए ज्यादा से ज्यादा, और साथ ही साथ जो है वो poultry कंज्यूम करना जो है वो स्टार्ट कीजिए, ताकि हमारे जो पोल्ट्री फार्मर भाई है वो बिल्कुल इस वीडियो को जो है वो ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। मैं आपको बताने वाला हूं, जैसे कि दोनों ही फोटो दोनों ही स्लाइड में दिखा रहा है और दोनों में साफ तौर पे बोला गया है F S S A I कोई ऐसा वैसा एजेंसी नहीं है, इसके पास जिम्मा होता है जितने भी खाने पीने की वस्तुएं हैं इंडिया में जो कि बिकती है, हर एक पैकेट पे इसका मुहर आपको लगा हुआ दिखाएगा, और बिना इसके मुहर का कोई भी खाद्य पदार्थ जो है वो, वो इंडिया में जो है वो नहीं बेचा जा सकता है। जब उन्होंने चिकन पे अपना मुहर लगा दिया है तो मुझे नहीं लगता है और किसी बात की जो है वो जरूरत पड़ती है। ये सबसे बड़ा एजेंसी है, खाने पीने के वस्तुओं का निरीक्षण करती है, वो देखती है कि हमारे जो, अ, अ, पब्लिक है उनके लिए ये सेफ है या नहीं सेफ है। जब F S S A I ने जो है मुहर लगा दिया है कि पोल्ट्री फार्मर corona virus से सेफ है, इसे जो है वो सेफली कंज्यूम किया जा सकता है, इसके अगर जो है वो कोई भी लक्षण इसमें जो है वो नहीं पाए गए हैं, साथ ही साथ इसको poultry को खाने से corona virus नहीं होता है, तो मुझे नहीं लगता है अब कुछ कहने सुनने के लिए बच जाता है। बस ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए, हर एक व्हाट्सएप के स्टेटस में इस वीडियो को लगाइए और साथ ही साथ लगाने के लिए प्रेरित कीजिए ताकि लोगों तक जागरूकता फैले और जो अफवाह का शिकार पोल्ट्री फार्मर हो रहे हैं वो कम से कम जो है वो थोड़ी राहत की सांस ले और जो लोग पोल्ट्री फार्मर बर्बाद अभी तक नहीं हुए हैं उन्हें बर्बाद होने से जो है वो बचाया जा सके। वो भी हमारे देश के नागरिक है, उनको भी अपना बिजनेस करने का हक है। सिर्फ अफवाह करके उनका बिजनेस तबाह करके मुझे लग, नहीं लगता है कि मानवता का इससे जो है वो कहीं भी रक्षा हो रही है। तो एक इंसान होने के नाते, एक मानव होने के नाते मानवता की रक्षा कीजिए और जितने भी हो सके इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि हमारे जो पोल्ट्री फार्मर भाई है जो कि अफवाह में बिल्कुल दबे जा रहे हैं, बिल्कुल poultry चिक्स जितना का वो लाए थे उससे भी कम में उनको poultry बेचना पड़ रहा है। तो आप समझ सकते हैं कि कितनी जो है वो उनके साथ जाती हो रही है। बहुत ज्यादा जो है वो पोल्ट्री फार्मर अपने दुख को एक्सप्रेस नहीं कर पाता है क्योंकि मीडियम वैसा नहीं है। लेकिन मैं पोल्ट्री फार्मर का आवाज बनना चाहता हूं। आप लोग इस वीडियो को इतना ज्यादा शेयर कीजिए ताकि हर एक व्हाट्सएप ग्रुप में चल जाए। मैं खुद बहुत दुखी हूं, जैसे कि हर एक पोल्ट्री फार्मर जो है वो कमेंट आता है, मुझे सुन के पढ़ के बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है कि वो कितने ज्यादा जो है वो नुकसान में है। बहुत उनकी जो है वो परिस्थिति खराब चल रही है। बहुत लोगों ने लोन लेकर के पोल्ट्री फार्म किया था, बहुत ऐसे नए पोल्ट्री फार्मर थे जिन्होंने पहले बार ही चिक्स डाला था और ये चीज जो है वो हो गई है। अगर कोई रियल में कुछ ऐसा होता है तो बात समझ में आती है, सिर्फ अफवाह की वजह से किसी का जिंदगी तबाह कर देना, किसी का बिजनेस बर्बाद कर देना, मुझे नहीं लगता है कहीं से भी जाया जाए। तो प्लीज हाथ जोड़ के ये बिंदु है कि वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। एफ एस एस ए आई ने जो है वो हमारे poultry पे मोहर लगाई है और ये बात जो है वो पूरे इंडिया को बताना हमारा काम है। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में और कुछ अच्छी जानकारी के साथ। तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार, जय जवान जय किसान।